नमस्कार, मैं नाजमिन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। राव इंद्रजीत सिंह गुरुग्राम से सांसद और केंद्रीय राज्य मंत्री, भारतीय जनता पार्टी के तीसरी बार सत्ता में आने के बाद मुख्यमंत्री पद को लेकर दबाव बना रहे हैं। राव इंद्रजीत सिंह का दबाव अब भारतीय जनता पार्टी पर भारी पड़ रहा है। राव इंद्रजीत सिंह जहां मुख्यमंत्री पद को लेकर भारतीय जनता पार्टी पर दबाव बना रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी के नांगल चौधरी से उतारे गए प्रत्याशी के खिलाफ भी हुंकार भरते हुए दिखाई दे रहे हैं। जब रेवाड़ी में राव इंद्रजीत सिंह कहते हैं कि गलती हो गई और इस गलती को अब भरा कैसे जाए, जब ये कहा जाता है कि जीत बम्पर हुई है और राव इंद्रजीत के सात समर्थकों की जीत हुई है और एक सीट रह जाती है नांगल चौधरी, और नांगल चौधरी से भारतीय जनता पार्टी के तहत अभय सिंह यादव को चुनावी मैदान में उतारा गया था। अभय सिंह यादव चुनावी मैदान में उतरे, कांग्रेस पार्टी के तहत मंजू चौधरी चुनावी मैदान में उतरी थी, लेकिन नांगल चौधरी से कांग्रेस पार्टी की मंजू चौधरी की जीत होती है। अभय सिंह यादव का विरोध के साथ साथ हार का सामना भी करना पड़ता है। जब राव इंद्रजीत सिंह कहते हैं कि एक सीट हार गए, दुर्भाग्य है कि वो हार गए, लेकिन इस दौरान उन्होंने मनोहर लाल खट्टर पर हमला साधा कि चंडीगढ़ से कई नए चेहरों को लेकर आते हैं और चुनाव हारने की कोशिश की जाती है और दक्षिण हरियाणा में राव इंद्रजीत के समर्थकों को तोड़ने की कोशिश की जाती है। इस कड़ी में सीधा कटाक्ष उनका अभय सिंह यादव पर था। यानी कि साफ तौर पर देखा जाए तो राव इंद्रजीत सिंह खुद ही नहीं चाहते थे कि भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी अभय सिंह यादव इस बार तो चुनाव लड़कर जीत जाएं। वो चाहते जरूर थे कि चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के लिए ये सीट आए, लेकिन अभय सिंह यादव ना जीते, इसलिए बार-बार उनके विरोध में राव इंद्रजीत सिंह नजर आए, लगातार उनके प्रचार प्रसार में भी नहीं दिखाई दिए। तो अब ये माना जा रहा है कि जो मंजू चौधरी ने ऐलान किया था कि राव इंद्रजीत अंदर खाने से उनका समर्थन कर रहे हैं, तो क्या 2024 के विधानसभा चुनाव में ठीक ऐसा ही हुआ है? आपको क्या लगता है? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दें। देखते रहें SPN9news। धन्यवाद।